ओम शांति। श्रीमद् भगवद गीता का तेरहवा अध्याय, पुरुष, प्रकृति और परम पुरुष, यानी क्षेत्र क्षेत्रज्ञ विभाग योग। इस अध्याय के अंदर भगवान ने धर्म क्षेत्र, कर्म क्षेत्र को स्पष्ट किया है। पुरुष और प्रकृति के साथ मिलकर के जो इस संसार में उसकी भूमिका है उसको स्पष्ट किया है और बहुत सुंदर तरीके से कैसे हम पाठ बजाते हैं प्रकृति का आधार लेकर के, और ये जीवन को धर्म क्षेत्र बनाना है या कुरुक्षेत्र बनाना है, ये हमारे ऊपर है। तो देखते हैं कि भगवान इस अध्याय के अंदर क्या कहते हैं। शरीर क्षेत्र है जिसमें धर्म क्षेत्र और कुरुक्षेत्र दोनों है। जब शरीर रूपी क्षेत्र में दैवी संस्कार का प्रभाव विशेष है तब वह धर्म क्षेत्र है, और जब आसुरी संस्कार का प्रभाव कर्मेंद्रिय पर पड़ता है तब वह कुरुक्षेत्र बनता है। प्रथम श्लोक से लेकर बारहवें श्लोक तक धर्म क्षेत्र, कुरुक्षेत्र और क्षेत्रज्ञ का यथार्थ ज्ञान, तेरहवें श्लोक से लेकर उन्नीसवें श्लोक तक ज्ञेय परम पुरुष परमात्मा का यथार्थ ज्ञान, और बीसवें श्लोक से लेकर पैंतीसवें श्लोक तक पुरुष और प्रकृति का संयोग और उससे क्या होता है उसका स्पष्ट ज्ञान दिया है। और इस तरह से अर्जुन अब भगवान से सवाल करता है। अब तक उसके जो सवालों की क्वालिटी थी वो अलग थी, अब उसके सवाल बदल गए हैं और भगवान से पूछता है वो कि प्रकृति, पुरुष, क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ क्या है, ज्ञान और ज्ञेय क्या है, मैं ये सब जानना चाहता हूं। माना अब गहराई के ज्ञान को वो समझना चाहता है, गुह्य बातों को जीवन के अंदर समझना चाहता है। तो भगवान कितना सिंपल सरल शब्दों में जवाब देते हैं कि ये शरीर क्षेत्र है, उसे जानने वाली आत्मा क्षेत्रज्ञ है, परमात्मा भी सभी क्षेत्रों का ज्ञाता है। यही वास्तव में यथार्थ ज्ञान है।
क्षेत्र का विस्तार क्या है? तो क्षेत्र का विस्तार समझाते हुए कहते हैं, पंच महाभूत, ये शरीर पंच महाभूत, अहंकार युक्त मन और बुद्धि, दस इंद्रियाँ, पाँच इंद्रियाँ विशेष, शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध, और सूक्ष्म इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, संघात तथा जीवन के लक्षण, इन सबको कर्म का क्षेत्र कहा जाता है। अर्थात ये कुरुक्षेत्र है जिसमें बोया हुआ भला व बुरा बीज संस्कार रूप में उगता है। तो ये है सारा क्षेत्र का विस्तार। पंच महाभूत, अहंकार युक्त मन और बुद्धि, दस इंद्रियाँ, पाँच विशेष, पाँच सूक्ष्म तथा जीवन के लक्षण। और इस जीवन के अंदर जो इन सबको मना, इन सबको कर्म का क्षेत्र कहा जाता है, अर्थात ये कुरुक्षेत्र है जिसमें बोया हुआ भला व बुरा बीज संस्कार रूप में उगता है। धर्म क्षेत्र कब ये बनता है? तो धर्म क्षेत्र बनाने के लिए, जीवन को जीवन को धर्म क्षेत्र बनाने के लिए कुछ गुणों की आवश्यकता होती है। धर्म क्षेत्र में यथार्थ ज्ञान युक्त कर्म करने का आधार है विनम्रता, दंभहीनता, अहिंसा, सहनशीलता, सरलता, सतगुरु का आज्ञाकारी, पवित्रता, स्थिरता, आत्मसंयम, इंद्रिय तृप्ति के विषयों का परित्याग, निरअहंकारी, वैराग्य, अनासक्त, नष्ट मोहा, हर परिस्थिति में संतुलित, अनन्य अव्यभिचारिणी भक्ति भाव, एकांतवासी, उपरामता, आत्म अनुभूति एवं परमात्म अनुभूति, ये सारे लक्षण जीवन को धर्म क्षेत्र बना देता है। कितनी सुंदर बात यहाँ समझाई भगवान ने, विनम्रता, विनय, दंभहीनता। अक्सर मनुष्य को कर्म करते समय कहीं न कहीं अपना दंभ दिखाने की, यानी अहंकार दिखाने की एक आदत पड़ गई है। उससे मना व्यक्ति जब मुक्त है, अहिंसा जीवन में, सहनशीलता, सरलता, परमात्मा सतगुरु के आज्ञाकारी बनकर के चलना, पवित्रता, स्थिरता, आत्मसंयम, इंद्रिय तृप्ति के विषयों का परित्याग, कि जहां से व्यक्ति की इंद्रियों को तृप्ति मिले उसका परित्याग करना, निरहंकारी, बेहद की वैराग्य वृत्ति, हद के वैराग्य की बात नहीं है। घर बार छोड़ देना, जिम्मेवारी छोड़ देना, ये वैराग्य की बात भगवान नहीं कह रहे हैं, लेकिन वृत्ति से बेहद का एक वैराग्य, अनासक्त, नष्ट मोहा, हर परिस्थिति में बैलेंस्ड, संतुलन, अनन्य अव्यभिचारिणी भक्ति भाव। एक है व्यभिचारिणी भक्ति भाव, एक है अव्यभिचारिणी भक्ति भाव। अव्यभिचारिणी भक्ति भाव माना एक के सिवाय दूसरा कोई नहीं। दुनिया में व्यभिचार उसी को कहा जाता जब अनेक जगह व्यक्ति हाथ मारता है, मुंह अपना मारता हो, व्यभिचारिणी उसको कहते हैं। लेकिन अनन्य एक के प्रति ही अव्यभिचारिणी भाव, भक्ति भाव जब है तो वो है यथार्थ ईश्वर के प्रति प्यार, एकांतवासी, एक के अंत में समाये रहना, उपरामता और आत्म अनुभूति, परमात्मा अनुभूति में समाया हुआ, ये जीवन को धर्मक्षेत्र बनाता है। फिर अर्जुन कहते कि अब ये परम पुरुष के विषय में तुम जानो।